उत्तर प्रदेश के हर दोई में पुलिस ने फर्टिलाइजर फॉर्म बना कर लाखों की ठगी करने वाले दो आरोपितों को काबू किया है आपको बता दे कि तडियावा थाने में 5 अक्टूबर 2020 को आई शिकायत के आधार पर टीम का गठन किया गया था पुलिस टीम द्वारा आरोपित की धर पकड़ के लिए छापे मार कारवाई की जा रही थी जिसके चलते दो आरोपित हथे चड़े हैं हर्दोई एडिशनल एस्पिक अपिलदेव सिंग ने बताया कि ग्रफतार यूवक हर्दोई सहीत अन्यश शेहरों में फर्जी फार्मर एग्रो फर्म बना कर सिक्योर्टी के नाम पर ठगी करता था दोनों ही आरोपियों द्वारा फर्टिलाइजर के एजनसी देने के नाम पर किसानों से अवैद वसूली कर दो लाख की ठगी की गई है इन आरोपियों के पूरे गैंग द्वारा हर्दोई सहीत अन्यश शेत्रों में भी कई लोगों को ठगी का शिकार बनाया गया है जिनमें से हर्दोई पुलिस द्वारा अज गैंग के दो अपरादियों को गिरफतार कर जेल भेज दिया गया है किसानों को कुछ खाद बीज के नाम पर फर्टिलाइजर के नाम पर एजनसी देने के लिए भ्रम में डालते थे और उनसे डेड़ डेड़ लाख या दो दो लाख रुपए जमा करा लेते थे और बाद में यह फरार हो जाते थे आज ठाना टणियावा पुलिस एक गोपी चन और सुभास मिस्रा दो लोगों को गिरफतार किया है दो लोग फरार है इन लोगों दोरा स्विकार किया गया है और इनसे बरामत्गी भी हुई है मोबाइल आदिकी की इन लोगों दोरा किसानों से फर्जी एजेंसी के नाम पर काफी पैसे लिये गए हैं और इन लोगों का एक अंतर जन्पदी गिरोह है इनके दोरा सीतापूर, जहासी, हमीरपूर, सोनभद्र और बनारासाद में इस तरह के ठागी के कार किये गया है कितने लोगों को ठागी का शिकार बना चुके हैं, कितने रूपर की ठागी अब तक की हैं अभी तक की जो इन दोनों लोगों स्कूंस ताच है, इन लोगों को दोरा करीब तीन दर्जन लोगों का नाम पर काफी ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आप के लिए लेकर आए प्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं, तो आज ही बिना देर किये, अपने सपनों का घर बुख करेंगा।